गुरुकुल लाइव में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुणेश द्विवेदी और आज हम बात करेंगे रेडियो पत्रकारिता की। जी हाँ, तो रेडियो पत्रकारिता में जो समाचार लेखन है, तो जैसा आप सभी जानते हैं कि रेडियो जो है श्रव्य माध्यम है और जो टीवी होता है वो दृश्य और श्रव्य दोनों ही माध्यम होता है। इसलिए टीवी में लिखते समय आंख के लिए लिखते हैं, जो आंखों को आकर्षित करे, उसके विजुअल्स अच्छे हों, जबकि रेडियो में जो आप लिखते हैं वो कान के लिए लिखते हैं, यानी वो सुनने में अच्छा लगे, आपके श्रोता को वो आकर्षक लगे। इसलिए रेडियो लेखन की आज हम बात करेंगे और उसमें भी समाचार लेखन की। लेकिन उससे पहले रेडियो के बारे में कुछ मूलभूत बातें समझते हैं कि रेडियो की अवधारणा क्या है। दरअसल जो ये रेडियो शब्द है, इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द रेडियस से हुई है और रेडियस का जो अर्थ होता है कि एक संकीर्ण किरण या प्रकाश स्तंभ जो आकाश में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों द्वारा फैलती है। ये विद्युत चुंबकीय तरंगें संकेतों के रूप में सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का काम करती हैं। अर्थात रेडियो प्रसारण में पूरी तरह से एक तकनीकी है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं जो आपके घर तक उस आवाज को पहुंचाती हैं, भले ही उस आवाज में समाचार हो या फिर कोई गीत संगीत हो। पहली बार जर्मन भौतिक शास्त्री हेनरिच हर्ट्ज ने 1886 में रेडियो तरंगों का सफल प्रदर्शन किया। इसके बाद इटली के गुगलियो मार्कोनी ने रेडियो तरंगों के जरिए सफल संचार करने में सफलता पाई। अब रेडियो एक प्रसारण का माध्यम है। इसके जरिए सूचनाएं महज चंद सेकंड में ही सब तरफ पहुंचाई जा सकती हैं। प्रसारण ट्रांसमीटर से किया जाता है और तो ट्रांसमीटर का अर्थ होता है वो होता है भेजने वाला, कि अर्थात इस खबर को या इस गीत को कौन भेज रहा है, कैसे भेज रहा है, उसका जो टेक्निकल टर्म है वो ट्रांसमिशन कहलाता है। हमारे देश में अगर रेडियो प्रसारण की जो तकनीकी है उनकी बात करें तो तीन तरह के रेडियो प्रसारण केंद्र काम कर रहे हैं। पहला है मीडियम वेव, शॉर्ट वेव और एफएम। एफएम सबसे आधुनिक प्रसारण केंद्र है और इसमें हर एक तरंगों की फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है। अगर बात एफएम की करें, एफएम का अर्थ होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन और इसकी फ्रीक्वेंसी 88 से लेकर 108 हर्ट्ज के बीच होती है। इसका अर्थ क्या हुआ? इसका अर्थ हुआ कि जितने भी प्राइवेट एफएम स्टेशन हो या सरकारी एफएम स्टेशन है, उनको गवर्नमेंट की तरफ से जो फ्रीक्वेंसी अलॉट होगी वो 88 से 108 के बीच में ही अलॉट होगी। रेडियो न सिर्फ सूचनाएं प्रसारित करता है बल्कि श्रोताओं की कल्पना शक्ति को भी पंख लगाता है और रेडियो सबसे कम खर्चीला और सबसे अधिक सशक्त जनसंचार माध्यम है, जो न केवल मनोरंजन करता है बल्कि जागरूक भी करता है, जो कि पत्रकारिता का मुख्य उद्देश्य है, लोगों को जागरूक करना, लोगों को जानकारी देना, लोगों का मनोरंजन करना। इस लिहाज से अगर हम रेडियो की बात करें तो रेडियो सबसे सस्ता, सुलभ और सबसे अधिक पहुंच वाला जनसंचार का माध्यम है। अब एक नजर डालते हैं रेडियो प्रसारण के इतिहास पर। तो इंग्लैंड में मार्कोनी की कंपनी ने 23 फरवरी 1920 में चेम्सफोर्ड में सबसे पहली बार सफल प्रसारण किया था। इसके बाद जो नियमित रेडियो प्रसारण है, regular radio broadcasting was started in Saint Petersburg America in 1920, यानी 1920 में अमेरिका के पीटर्सबर्ग में रेगुलर यानी नियमित रेडियो प्रसारण की शुरुआत की गई थी। बीबीसी का नाम आप सबने सुना ही होगा, बहुत ही प्रतिष्ठित मीडिया ऑर्गेनाइजेशन है। तो बीबीसी ने भी नवंबर 1922 में रेडियो प्रसारण की दिशा में काम करने की शुरुआत कर दी थी। अगर भारत की बात करें तो यहां पर अगस्त 1921 में the Times of India group है और डाक एवं टेलीग्राफ विभाग, इन सब ने मिल करके अपने बॉम्बे स्थित कार्यालय में पहले बार रेडियो प्रसारण किया की शुरुआत की थी। और इसके बाद जब हमारे देश को आज़ादी मिली 1947 में, उस समय भारत में केवल छह रेडियो स्टेशन थे, जबकि अगर आज की बात करें तो आकाशवाणी के देश भर में 420 रेडियो स्टेशन हैं और उनकी पहुंच देश के अट्ठानवे फीसदी इलाकों तक है। इस आंकड़े से आप समझ सकते हैं कि रेडियो की रीच और एक्सेस, अर्थात रेडियो की पहुंच कितनी जनसंख्या तक है, देश के कितने इलाकों तक रेडियो पहुंच रहा है और वहां पर लोगों को उससे जानकारी मिल रही है। रेडियो को जो जनसंचार के अन्य माध्यमों से अगर तुलना करें, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो या टेलीविजन हो, उनसे अगर आप तुलना करें तो पाएंगे कि रेडियो सबसे सस्ता और सबसे अच्छा माध्यम है। उसकी वजह क्या है कि रेडियो के लिए ना तो आपको बिजली की जरूरत पड़ती है और ना ही आपको इसको कोई मंथली इसका कोई आपको पैसा देना पड़ता है, जैसा कि न्यूज़पेपर के केस में देना होता है। आपने एक बार रेडियो सेट खरीद लिया, इसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के जरिए आप अपने मनपसंद आकाशवाणी से आप अपने मनपसंद कार्यक्रम सुन सकते हैं, समाचार सुन सकते हैं।
अगर हम रेडियो कार्यक्रमों की बात करें तो किस तरह के रेडियो कार्यक्रमों का प्रसारण होता है। अब यहाँ पर आपको यह समझना होगा कि रेडियो में मुख्य तौर पर प्राइवेट रेडियो और पब्लिक रेडियो है। पब्लिक रेडियो में आकाशवाणी आता है जो कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा संचालित होता है। प्रसार भारती के अंतर्गत आकाशवाणी और दूरदर्शन आते हैं। वहीं पर अगर प्राइवेट रेडियो की बात करें तो एफएम रेडियो बहुत ही आजकल लोकप्रिय हो रहा है। उसमें से radio city, radio Mirchi, red FM जैसे बहुत से रेडियो स्टेशन हैं जो कि प्राइवेट मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा चलाए जा रहे हैं। रेडियो कार्यक्रमों की जो स्वरूप है और रूपरेखा है, इन पब्लिक और प्राइवेट रेडियो स्टेशन के अलग-अलग इनके तरीके हैं। जहाँ पर आकाशवाणी में रेडियो वार्ता, रेडियो फीचर, गीत संगीत पर आधारित कार्यक्रमों का फोकस किया जाता है, रेडियो नाटक होता है, रेडियो डॉक्यूमेंट्री होती है, रेडियो कमेंट्री होती है, समाचार और समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम होते हैं। ये पब्लिक रेडियो अर्थात आकाशवाणी, जिसका ध्येय वाक्य है बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। लेकिन अगर प्राइवेट रेडियो की प्रोग्रामिंग की बात करें तो वो गीत संगीत पर आधारित अधिक होती है और उसमें भी जो युवाओं को आकर्षित करे उस तरह के वो प्रोग्राम्स बनाते हैं। उनकी भाषा शैली भी उस तरह की होती है और जिसकी एक हद तक आलोचना भी होती है, क्योंकि रेडियो में उन्होंने अपने प्रोग्राम में मिर्ची मुर्गा तरह टाइप के कई कार्यक्रम बनाते हैं जो कि एक तरह से उतना अच्छा स्टैंडर्ड और नहीं माना जाता है। लेकिन ये प्राइवेट रेडियो की बात है। पब्लिक रेडियो यानी आकाशवाणी के कार्यक्रमों की बात करेंगे तो उनमें एक जो है डिसेंसी होती है। इसलिए रेडियो के लिसनर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस तरह के प्रोग्राम को सुनना चाहता है। हम यहाँ पर बात करेंगे आकाशवाणी कार्यक्रमों की। तो पहला जो रेडियो प्रोग्राम में आता है रेडियो वार्ता। वार्ता का अर्थ होता है कि एंकर किसी एक विषय पर आलेख पढ़ता है। वार्ता अक्सर गंभीर होती है और इसके जो ड्यूरेशन है, अवधि है, वो पांच से सात मिनट तक हो सकती है। भेंट वार्ता या साक्षात्कार, इसका अर्थ होता है कि आप किसी विषय विशेषज्ञ या जानी मानी हस्ती पर किसी एक खास विषय पर उनका इंटरव्यू ले रहे हैं और अपने श्रोताओं को उसकी जानकारी उपलब्ध करा रहे हैं। वहीं अगर रेडियो नाटक की बात करें तो रेडियो नाटक भी अन्य दूसरे जैसा तरह थिएटर में नाटक होते हैं उसी तरह होता है, बस अंतर सिर्फ इतना होता है कि ये आवाज के माध्यम से संवाद होता है और ध्वनि प्रभाव होता है। इससे क्या होता है कि जो श्रोता, लिसनर आपका रेडियो नाटक सुन रहा है तो उसके दिमाग में एक इमेज उस नाटक की बन रही होती है कि कौन सा जो उसका करेक्टर है, जो उसका चरित्र है, जो पात्र है, वो किस तरह के संवाद बोल रहा है और किस तरह के उसमें ध्वनि प्रभाव का प्रयोग किया जा रहा है। इससे उस नाटक की एक इमेज लिसनर के मन में बनती है। ये उसका रेडियो नाटक में बहुत ही रिहर्सल की जरूरत होती है और पूरी तरह से प्रैक्टिस करने की जरूरत होती है। अब बात करते हैं रेडियो फीचर की। रेडियो फीचर में किसी एक विषय पर स्थलीय रिकॉर्डिंग की मदद से एक रोचक प्रस्तुति की जाती है। इसमें संगीत और ध्वनि प्रभावों की भी मदद की जाती है। अब यहाँ पर रेडियो फीचर में यह समझना होता है कि रेडियो फीचर को पहले से ही रिकॉर्ड कर लिया जाता है, उसकी प्रॉपर एडिटिंग होती है और उसके फीचर का जो विषय है उसके मुताबिक उसमें संगीत का प्रयोग किया जा सकता है और उसमें जो अलग-अलग तरह के साउंड इफेक्ट्स, जो कि हिंदी में ध्वनि प्रभाव कहा जाता है, उसका भी मदद ली जा सकती है। रेडियो कमेंट्री, हमारे देश में क्रिकेट बहुत लोकप्रिय है और क्रिकेट में की जो कमेंट्री रेडियो में होती है तो हमारे देश के दूर दराज के इलाकों में रहने वाले लोग जो क्रिकेट की कमेंट्री जो है रेडियो में सुनते हैं, ये उनका मन पसंद होता है, क्योंकि रेडियो कमेंट्री में खेल और किसी महत्वपूर्ण कार्यक्रमों का आंखों देखा हाल सुनाया जाता है और इसके लिसनर बड़ी संख्या में हैं। अक्सर लोग समझते हैं कि रेडियो कमेंट्री में जब क्रिकेट का खेल होता है उसी की कमेंट्री की जाती है, वो तो है ही, लेकिन इसके अलावा अत्यंत महत्वपूर्ण अवसर होते हैं। उदाहरण के तौर पर 26 जनवरी, 26 जनवरी में जो परेड होती है उसका भी आंखों देखा हाल रेडियो में, खासतौर पर आकाशवाणी के सभी चैनलों में उसका प्रसारण किया जाता है। वह भी एक कमेंट्री का रूप है। अब बात करते हैं रेडियो समाचार की, कि रेडियो में समाचार लिखते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहली बात है कि वो सहज, सरल और स्वाभाविक शैली में लिखा होना चाहिए। इसका अर्थ क्या हुआ? दरअसल रेडियो सुनने वाले जो लोग हैं वो साक्षर और निरक्षर दोनों तरह के लोग होते हैं। गांव के लोग होते हैं, उसमें मजदूर हैं, किसान हैं, युवा हैं। तो अगर आप सहज और सरल भाषा में खबर नहीं लिख देंगे, बहुत अधिक साहित्यिक या क्लिष्ट भाषा का प्रयोग करेंगे तो हो सकता है उनको वो खबर समझ में ना आए। इसलिए कहा जाता है कि आम बोलचाल की सहज, सरल और स्वाभाविक शैली में ही खबर को लिखें। अत्यधिक साहित्यिक और कठिन शब्दों के प्रयोग से बचें। इसके अलावा बहुत बड़ी संख्याएं जो होती हैं उनको संख्या में न लिख के अंकों में लिखें, क्योंकि रेडियो समाचार वाचक जो होता है उसका फ्लो बिगड़ता है अगर आपने अंकों में उसको लिख दिया। इसलिए शब्दों में लिखेंगे तो वो एक ही लहजे में पूरी खबर को सही तरह से पढ़ सकता है।
एक वाक्य में एक ही बात लिखें और वाक्य यानी सेंटेंसेस वो छोटे छोटे होने चाहिए। समाचार में सिर्फ सूचना हो, किसी भी तरह का कोई विचार नहीं हो, कोई प्रचार नहीं हो। आपको समाचार में विचार या प्रचार को मिक्स नहीं करना है। समाचार का अर्थ होता है कि जो भी खबर है, जैसी खबर है, उसको आप as and it is format में आपने अपने श्रोता को बता दिया। हकीकत जैसी खबर वैसी, आपको यह समझना है, क्योंकि आप समाचार बुलेटिन पढ़ रहे हैं, आप समाचार दे रहे हैं। समाचार आधारित कार्यक्रम में आप विश्लेषण कर सकते हैं, उसमें आप अपना विचार दे सकते हैं और किसी विषय विशेषज्ञ का इंटरव्यू भी ले सकते हैं। लेकिन जब आप सिर्फ बुलेटिन पढ़ते हैं तो आपको सिर्फ खबर बतानी होती है। अब बात करते हैं कि रेडियो समाचार की प्रक्रिया क्या है, वो प्रोसेस क्या है जिसके तहत रेडियो समाचार का संकलन किया जाता है। तो मुख्य तौर पर तीन प्रक्रिया होती है। पहला होता है समाचार संकलन, दूसरा होता है समाचार संपादन और तीसरा होता है समाचार वाचन। हम एक एक करके इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है समाचार संकलन यानी रिपोर्टिंग। आकाशवाणी के पास अपने पूर्णकालिक संवाददाता यानी फुल टाइम वो आकाशवाणी के रिपोर्टर्स होते हैं। इसके अलावा अल्पकालीन संवाददाता भी होते हैं, पार्ट टाइम करस्पॉन्डेंट उनको कहते हैं, या टीवी की भाषा में उनको स्ट्रिंगर्स भी बोलते हैं। न्यूज एजेंसियां होती हैं जहां से खबरें आती हैं। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो एक गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है, वहां से भी खबरें आती हैं, प्रेस रिलीजेज आती हैं और बहुत से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होते रहते हैं जिनको अटेंड करने आपका रिपोर्टर जाता है। अब यहां पर यह समझना है कि जो पूर्णकालिक संवाददाता होते हैं वो सीनियर लेवल के रिपोर्टर होते हैं और उनकी जो पोस्टिंग होती है वो दिल्ली के अलावा अन्य राज्यों की राजधानियों में और विदेशों में भी होती है। जबकि जो पार्ट टाइम करस्पॉन्डेंट होता है उसको पीटीसी भी बोलते हैं। उस वो पीटीसी नहीं है जो कि टीवी में पीटीसी होती है, वो टीवी की पीटीसी एक अलग है, उसका नाम, उसका तात्पर्य अलग होता है। और ये जो पीटीसी है वो पार्ट टाइम करस्पॉन्डेंट है जो कि जिले के छोटे-छोटे इलाकों में होती है, तहसील स्तर पर हो गया वहां पर उसका होता है, या छोटे जो जिले हैं वहां पर रेडियो के पार्ट टाइम करस्पॉन्डेंट होते हैं। अब बात आती है कि रिपोर्टिंग कर ली, उसके बाद राइटिंग कैसे करें, यानी जो रिपोर्ट आपने कवर किया है उस रिपोर्ट को लिखना कैसे है। इसलिए रेडियो को जो रिपोर्टर है वो अपनी रिपोर्ट फाइल करता है। फाइल करने का अर्थ हुआ कि रेडियो के रिपोर्टर ने अपनी आवाज में उस स्क्रिप्ट को रिकॉर्ड करके भेज दिया।
जिसे डबिंग में स्टूडियो में फोन करके वो रिकॉर्ड करवा सकता है, उसको वॉइस कास्ट कर, कहते हैं। इसके बारे में हम आगे डिटेल में और पढ़ेंगे। या फिर वो अपनी आवाज को रिकॉर्ड करके मेल भी कर सकता है न्यूज रूम में, वहां पर कॉपी एडिटर उसको चेक करेगा और जो उसकी सॉफ्ट कॉपी में अपनी रिपोर्ट को लिखना भी होता है, यानी एक लिखित तौर पर आपको रिपोर्ट फाइल करनी होती है और दूसरा रिकॉर्डेड तौर पर। इसके अलावा संपादन और अनुवाद, editing and translation, this is also a very important part of radio news. अगर कोई खबर अंग्रेजी में आती है, उदाहरण के तौर पर अमेरिका में जी ट्वेंटी का सम्मेलन है और वहां पर जो रिपोर्ट आई है जिसे आपने एजेंसी से उठाया है, एपी एजेंसी है, एसोसिएट प्रेस एजेंसी है या रॉयटर एजेंसी है, कोई भी अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी हो सकती है, तो उसने अपनी उस जी ट्वेंटी कवरेज की रिपोर्ट को अंग्रेजी में भेजा है, लेकिन आप तो बुलेटिन हिंदी का बना रहे हैं, तो जाहिर है आपको उस अंग्रेजी की खबर को हिंदी में ट्रांसलेट करके अपना जो है खबर को लिखना होता है। रेडियो में वो खबर रिकॉर्डेड रूप में भी जा सकती है और ऑडियो की एडिटिंग की जाती है। ऑडियो एडिटिंग के जो सॉफ्टवेयर आकाशवाणी में प्रयोग किए जाते हैं उनके नाम है डैलेट और नेतिया। ये एक तरह के ऑडियो के एडिटिंग के सॉफ्टवेयर हैं जहां पर ऑडियो एडिटिंग की जाती है और उसमें साउंड इफेक्ट्स वगैरह भी डाल सकते हैं, साउंड बाइट की भी एडिटिंग की जाती है। अब बात करते हैं बुलेटिन निर्माण, यानी बुलेटिन किस तरह से बनता है। जैसा कि हमने आपको पहले बताया कि रेडियो समाचार का जो प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है, उसमें तीन महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं। एक होता है समाचार संकलन यानी रिपोर्टिंग, दूसरा समाचार संपादन यानी जो रिपोर्टर ने रिपोर्ट भेजी है उसकी एडिटिंग, और आखिर में होता है वाचन, अर्थात जो समाचार वाचक है, समाचार पढ़ने वाला एंकर है, उसको उस खबर को पढ़ के अपने श्रोताओं को बताना होता है। उससे पहले बुलेटिन जब बनेगा उसके बाद ही तो रेडियो का समाचार वाचक उस बुलेटिन को पढ़ेगा, इसलिए यह जानना जरूरी है कि बुलेटिन कैसे बनता है। आकाशवाणी से मुख्य तौर पर दो तरह के बुलेटिन प्रसारित किए जाते हैं, 15 मिनट का एक मेजर बुलेटिन और 5 मिनट का एक माइनर बुलेटिन। 5 मिनट का जो बुलेटिन होता है वो हिंदी और अंग्रेजी में हर घंटे आकाशवाणी से प्रसारित किया जाता है, जिसे आप A I R F M gold 100.1 megahertz पर अपने मोबाइल फोन में भी सुन सकते हैं। इसके अलावा दिन में 3 बार 15 मिनट का बड़े बुलेटिन, जो मेजर बुलेटिन कहा जाता है, जिसमें आपको देश विदेश, खेल और हर एक राज्य की जो बड़ी खबरें होती हैं वो सब उस बुलेटिन में होती हैं। वो दिन में 3 बार जाता है, सुबह, दोपहर और शाम। इसके बारे में भी विस्तार से बात करेंगे।
तो हर घंटे हिंदी और अंग्रेजी में पांच पांच मिनट के बुलेटिन का प्रसारण होता है, जबकि पंद्रह पंद्रह मिनट के जो मुख्य बुलेटिन होते हैं वो सुबह आठ बजे, दोपहर दो बजे और रात में आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर हिंदी और अंग्रेजी में बारी बारी से प्रसारित किए जाते हैं। इसके अलावा क्षेत्रीय भाषाओं में भी प्रादेशिक समाचार बुलेटिन प्रसारित किए जाते हैं, जो कि मुख्य तौर पर राज्यों की राजधानी में जो आकाशवाणी का स्टेशन है वहां से प्रसारित किया जाता है। बुलेटिन में मुख्य तौर पर जो 15 मिनट का मेजर बुलेटिन है उसमें पांच से ज्यादा हेडलाइंस नहीं होती हैं, लेकिन ये अधिकार होता है बुलेटिन प्रोड्यूसर के ऊपर कि अगर उस समय उस दिन कोई ज्यादा बड़ी खबरें हैं तो वो पांच से ज्यादा भी हेडलाइंस ले सकता है, सात और आठ हेडलाइंस भी हो सकती हैं। और जो लास्ट वाली हेडलाइन होती है वो अक्सर खेल जगत से होती है या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर में अगर कोई बड़ी घटना घटती है तो वो लास्ट वाली हेडलाइंस अंतर्राष्ट्रीय स्तर की भी हो सकती है। समाचार बुलेटिन में खबरें होती हैं, उनका विश्लेषण नहीं होता है। खबरों के विश्लेषण के लिए अलग से साक्षात्कार आधारित कार्यक्रम होते हैं और उस पर पूरी चर्चा की जाती है विषय विशेषज्ञों के साथ। अब बात करते हैं कि आकाशवाणी समाचार बुलेटिन की सबसे बड़ी खूबी क्या होती है। दरअसल 15 मिनट के बुलेटिन में आपको सारी महत्वपूर्ण खबरें जो होती हैं, क्षेत्रीय स्तर की हो, राष्ट्रीय स्तर की हो या अंतर्राष्ट्रीय स्तर की हो, सारी बड़ी खबरें 15 मिनट के बुलेटिन में शामिल करना होता है और ये एक चुनौती होती है। इसका अर्थ होता है कि आपको हर एक खबर को लिखते समय बहुत अधिक विस्तार नहीं देना है। 40 से 45 सेकंड या एक मिनट के अंतर उस उस खबर का आपको समापन करना होता है, क्योंकि अगर आपने अधिक समय एक ही खबर को दे दिया, जो कि नॉर्मली टीवी में होता है, तो बाकी खबरें छूट सकती हैं, जबकि रेडियो में ऐसा नहीं है। यहां पर सभी तरह की खबरों को बराबर का महत्व दिया जाता है। ये डिपेंड करता है कि उसकी न्यूज वैल्यू क्या है, कौन सी खबर की कितना उसकी वैल्यू है, उसके आधार पर उस खबर को लिखा जाता है और उसे बुलेटिन में शामिल किया जाता है। बुलेटिन प्रोड्यूसर को खबरों की सही समझ होनी चाहिए, ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि बुलेटिन में उस समय की जो राजनीति है, राजनीति की दुनिया है, खेल की दुनिया है, सभी तरह की खबरें उसमें शामिल होती हैं। हमारा देश बहुत विशाल देश है, उनतीस राज्य हैं। अब हर एक राज्य में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बड़ा होता ही रहता है जो खबरों की दुनिया में आना चाहिए। न्यूज का अर्थ ही होता है नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ, अर्थात चारों दिशाओं से आने वाली खबरों को अपने बुलेटिन में शामिल करना है। लेकिन बुलेटिन प्रोड्यूसर के पास समय की भी तो सीमा है। इस लिहाज से जो बड़ी खबरें जिस राज्य से हैं उसको उसमें शामिल जरूर किया जाता है। जैसे अगर नॉर्थ ईस्ट में बाढ़ आई हुई है तो उस खबर को बुलेटिन में जरूर लिया जाएगा, या कश्मीर में कोई आतंकी वहां पर मुठभेड़ हुई है तो उस खबर को भी लिया जाएगा। यानी आप ये समझ सकते हैं कि रेडियो के बुलेटिन में नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ, ये चारों तरफ की खबरों को उसमें स्थान दिया जाता है। समाचार बुलेटिन में शामिल की जाने वाली जो खबरें होती हैं उसमें साउंड बाइट्स होती है, वॉइस डिस्पैच होता है और उन सबका प्रोडक्शन किया जाता है। उसमें उसकी आवाज, उसका अंदाज, समय सीमा, आवाज का लेवल, ये सब चेक किया जाता है। और ये सब चेक करने के लिए ऑडियो एडिटिंग के सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जो कि डेलट और नेतिया, ये दो सॉफ्टवेयर्स के नाम हैं जो कि ऑडियो एडिटिंग में आकाशवाणी में इनका प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं कि रेडियो समाचार लिखते समय, देखिए समाचार वही होता है, खबर वही होता है कि इस समय राजस्थान के कई इलाकों में भीषण बाढ़ आई हुई है, लेकिन इसी खबर का जो प्रस्तुतिकरण होगा वो प्रिंट मीडिया अर्थात न्यूज़पेपर में दूसरी तरह से होगा, टीवी में दूसरी तरह से होगा और रेडियो में दूसरी तरह से होगा। आपको यह समझना है कि रेडियो में समाचार लेखन के फॉर्मेट्स क्या हैं, वो कौन-कौन से प्रारूप हैं जो कि रेडियो में समाचार लिखते समय ध्यान में रखना होता है। तो सबसे पहला जो फॉर्मेट है वो है न्यूज रीडर लिंक। इसमें क्या होता है कि 3 से 5 लाइनों में पूरी खबर को न्यूज रीडर ही पढ़ देता है और वो 30 से 45 सेकंड में उस खबर को पढ़ा जा सकता है। इसमें किसी भी रिपोर्टर का डिस्पैच वॉइस कास्ट नहीं होता है। रेडियो का जो रिपोर्टर है उसका उसमें आवाज नहीं होती है, क्योंकि उस खबर को न्यूज रीडर ही पूरी तरह से पढ़ देता है। यह पहला फॉर्मेट है। दूसरे फॉर्मेट की अगर बात करें तो वो न्यूज रीडर और बाइट है। इसमें उस खबर की शुरुआत न्यूज रीडर के द्वारा की जाती है, जो लीड स्टोरी है वो न्यूज रीडर पढ़ देता है। इसके बाद उस खबर से संबंधित जो बाइट होती है उसको प्ले किया जाता है। इस तरह से उस ख-, इस फॉर्मेट को न्यूज रीडर और बाइट कहते हैं। तीसरा जो फॉर्मेट है वो है न्यूज रीडर और रिपोर्टर लिंक। इसी में से वॉइस डिस्पैच या वॉइस कास्ट आता है। इसमें इस जो, अ, फॉर्मेट में खबर की शुरुआत 2 से 3 लाइनों में न्यूज रीडर करता है और इसके बाद पेश है एक रिपोर्ट, ऐसा कुछ बोल करके बाकी जो खबर का हिस्सा होता है वो रिपोर्टर की आवाज में जाता है और वो रिकॉर्डेड होता है। इसकी पूरी जो समय सीमा है वो अधिकतम 1 मिनट तक हो सकती है। इस तरह का जो फॉर्मेट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है और जो बड़ी खबरें होती हैं, महत्वपूर्ण खबरें होती हैं, उसमें रिपोर्टर के वॉइस डिस्पैच को शामिल किया जाता है। उस खबर की शुरुआत यानी उस खबर की लीड स्टोरी, अ, न्यूज रीडर पढ़ देता है, जबकि डिटेल्ड स्टोरी उस खबर की रिपोर्टर पढ़ता है। और एक फॉर्मेट होता है न्यूज रीडर और कैप्सूल। इसमें जो टीवी में पैकेज, अ, जिसको बोला जाता है, तो रेडियो में उसी चीज को कैप्सूल बोला जाता है। इसमें भी वही फॉर्मेट है कि न्यूज रीडर खबर की शुरुआत 2 से 3 लाइनों में कर देगा। इसके बाद रिपोर्टर बाकी की जो, अ, खबर का हिस्सा है वो रिपोर्टर की आवाज में होगा और संबंधित बाइट भी उसमें होगी, यानी वो रिकॉर्डेड है लेकिन उस रिपोर्टर की आवाज के साथ-साथ उस खबर से संबंधित बाइट भी होगी। इसलिए इस फॉर्मेट को न्यूज रीडर कैप्सूल फॉर्मेट कहा जाता है। तो ये voice dispatch, voice cast, capsule, इन सभी जो फॉर्मेट्स हैं इसमें न्यूज रीडर खबर की शुरुआत को बुलेटिन में लाइव पढ़ता है। लाइव का अर्थ होता है सजीव प्रसारण, यानी जिस समय वो स्टूडियो में बैठकर खबर पढ़ रहा है उसी समय जो श्रोता हैं, लिसनर हैं, उस खबर को सुन रहे हैं। जबकि जो रिपोर्टर की आवाज होती है या कैप्सूल होता है वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में होता है और वो पीसीआर, पैनल कंट्रोल रूम जैसे टीवी में होता है वैसे रेडियो में भी होता है, वहां पर वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट को जो कंसोल ऑपरेटर है उसको वहां से प्ले कर देता है। इस तरह से कंसोल ऑपरेटर और न्यूज रीडर के बीच में आपस में अच्छा सामंजस्य होना चाहिए। अब रिपोर्टर जो रेडियो का होता है वो खबरों को ऑडियो पहले से रिकॉर्ड करके मेल के माध्यम से भेज सकता है या सीधे जो हेड ऑफिस है दिल्ली में न्यूज सर्विसेज डिवीजन, समाचार सेवा प्रभाग, वहां का एक स्टूडियो है डबिंग स्टूडियो, वहां पे डबिंग आर्टिस्ट बैठते हैं और वहां पर भी फोन करके वो अपनी आवाज को रिकॉर्ड करवा सकते हैं। इसमें बुलेटिन प्रोड्यूसर, प्रोडक्शन असिस्टेंट ये सब होते हैं जो कि ऑडियो की क्वालिटी को चेक करते हैं, ऑडियो के लेवल को चेक करते हैं और उसको एडिटिंग भी करवाते हैं। सुपर इंपोज, जिसको शॉर्टकट में एसआई भी बोलते हैं, इसका अर्थ होता है कि मान लीजिए आप हिंदी का बुलेटिन बना रहे हैं और उसमें आपकी जो बाइट है वो अंग्रेजी में है। अब बुलेटिन प्रोड्यूसर को इसमें चाहिए होगा कि उस बाइट को हिंदी में सुपर इंपोज करा दिया जाए, अर्थात ओपनिंग और क्लोजिंग 2-3 सेकंड अंग्रेजी में होगी और बाकी बाइट हिंदी में डब कर ली जाती है और ये सब ऑडियो एडिटिंग का पार्ट होता है। तो अभी तक हमने आपको बताया कि रेडियो समाचार क्या होता है, किस तरह के बुलेटिन होते हैं, उनका प्रोडक्शन प्रोसेस क्या होता है, समाचार संकलन, संपादन और वाचन, इन तीनों के बारे में आपको जानकारी दी। अब हम आपको रेडियो समाचार लेखन के जो प्रारूप हैं उन सब का एक-एक उदाहरण दे रहे हैं। एग्जाम्पल के साथ आपको बता रहे हैं कि जो पहला फॉर्मेट है वो है न्यूज रीडर लिंक। इस फॉर्मेट में पूरी खबर को न्यूज रीडर, समाचार वाचक, वही पूरी खबर को पढ़ता है। उदाहरण के तौर पर एक खबर आपके कॉपी एडिटर ने लिखी है, संघर्ष विराम उल्लंघन। यह खबर का शीर्षक है जो कि ऑन एयर नहीं जाता है, लेकिन आपका जो स्क्रिप्ट होती है उसमें यह लिखा जाता है और इसको स्लग भी बोलते हैं। तो मान लीजिए वो स्लग दे दिया गया, संघर्ष विराम उल्लंघन। इसके बाद खबर को रेडियो न्यूज रीडर पढ़ेगा।
भारत पाकिस्तान सीमा पर संघर्ष विराम उल्लंघन की घटनाओं में कमी आई है। यह जानकारी राज्यसभा में रक्षा राज्य मंत्री श्रीपद यशो नाइक ने दी। उन्होंने कहा कि भारतीय सेना आवश्यकता अनुसार संघर्ष विराम उल्लंघन का सही जवाब दे रही है। पाकिस्तानी अधिकारियों के साथ संघर्ष विराम उल्लंघन और घुसपैठ का मुद्दा उचित स्तर पर उठाया जाता है और इसके लिए हॉटलाइन, फ्लैग वार्ता, सैन्य कार्रवाई महानिदेशालयों की आपस बातचीत आपस में बातचीत होती है। इसका जो दूसरा फॉर्मेट है वो है न्यूज रीडर और बाइट। उसमें अगली खबर है आरबीआई गवर्नर, जो उस खबर का स्लग है। अब इसमें क्या होगा कि इस खबर को न्यूज रीडर पढ़ेगा और बाद में इस खबर से संबंधित बाइट भी आएगी। उदाहरण के तौर पर आरबीआई गवर्नर की खबर का यह शीर्षक है। इसके बाद खबर की शुरुआत न्यूज रीडर करेगा। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि केंद्रीय बैंक विदेश में सोवरेन बॉन्ड जारी करने पर सरकार से चर्चा करेगा। रिजर्व बैंक की केंद्रीय बोर्ड से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की परंपरागत बजट के बाद एक बैठक हुई, जिसमें मीडिया से बातचीत करते समय उन्होंने कहा कि आर्थिक प्रणाली में पर्याप्त नकदी है और 2019-20 के केंद्रीय बजट ने शैडो बैंकिंग यानी गैर बैंकिंग वित्तीय क्षेत्र एनबीएफसी के लिए प्रावधान किए गए हैं। ये लाइव सजीव प्रसारण न्यूज जो स्टूडियो है वहां से न्यूज रीडर पढ़ेगा, लेकिन इसके बाद जो बाइट प्ले होगी वो इसमें साउंड बाइट होगी भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास की। अगली खबर, अगले फॉर्मेट की अगर बात करें तो वो है न्यूज रीडर और रिपोर्टर लिंक, जिसको वॉइस डिस्पैच या वॉइस कास्ट भी कहते हैं। इसमें एंकर किस तरह से न्यूज रीडर शुरुआत करेगा और उसके बाद रिपोर्टर की आवाज आएगी। देश के कई हिस्सों में वर्षा के कारण सामान्य जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि मुंबई के कुछ भागों और उपनगरीय क्षेत्रों में कल रात भारी वर्षा हुई। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के अंदर मुंबई, ठाणे, पालघर समेत कई इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इसे देखते हुए मुंबई पुलिस ने लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है। मुंबई में एक बार फिर कल सुबह तेज बारिश हुई, जिसके चलते कई इलाकों में पानी भर गया। भारी बारिश से रेल, बस और हवाई सेवाएं भी बाधित हुईं। बहरहाल बीएमसी के आपातकालीन विभाग ने बताया है कि आज सुबह से शहर के किसी भी इलाके में पानी भरने की कोई खबर दर्ज नहीं हुई है और रेल सेवा भी सामान्य रूप से चल रही है। अगम जैन, आकाशवाणी समाचार, मुंबई। तो आपने देखा, बाद में अगम जैन जो कि मुंबई के रेडियो के रिपोर्टर हैं, उन्होंने आवाज को अपनी रिकॉर्ड करके एक जो मुंबई में बाढ़ आई हुई है उसके ऊपर उन्होंने अपनी आवाज को रिकॉर्ड करके भेजा है। ये होता है वॉइस कास्ट। लास्ट, लास्ट में जब उनका नाम आएगा तो उसको जो है बोलते हैं प्रॉपर साइन ऑफ करना, जैसे टीवी में भी होता है, जिसमें चैनल में चैनल का नाम, रिपोर्टर का नाम और लोकेशन, किस जगह से वो रिपोर्ट फाइल कर रहा है, ये बताना होता है।
और अब बात करते हैं जो तीसरा फॉर्मेट है, न्यूज रीडर और कैप्सूल यानी पैकेज का फॉर्मेट। उदाहरण है के तौर पर जम्मू कश्मीर में अमरनाथ वार्षिक यात्रा के दौरान पहले आठ दिन में लगभग एक लाख से अधिक श्रद्धालुओं ने पवित्र अमरनाथ गुफा के दर्शन किए। सदियों पुरानी सांप्रदायिक सौहार्द की इस यात्रा में विविधता की झलक है। पेश है एक ब्यौरा हमारे संवाददाता से। बालतल और नौनवन के दोनों यात्रा शिविरों में दृश्य अद्भुत हैं और देश की सांस्कृतिक विविधता के साथ साथ कश्मीर घाटी का पारंपरिक धार्मिक सौहार्द और भाईचारा भी साफ झलकता है। व्यापक प्रशासनिक प्रबंधों, अनु, अनुकूल मौसम और स्थानीय लोगों के सहयोग से यात्रा सुचारू ढंग से आगे बढ़ रही है। अब तक एक लाख से अधिक यात्री पवित्र गुफा में दर्शन कर चुके हैं। इसके बाद जो श्रद्धालु है उसकी बाइट आएगी। आशा की जा सकती है कि यात्रा ऐसे ही आगे बढ़ती रहेगी और शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न होगी और शांति और सद्भाव के साथ कश्मीर में पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। मुश्ताक अहमद, आकाशवाणी समाचार, श्रीनगर। अब आपने देखा ये वाला जो फॉर्मेट है इसमें कैप्सूल है, क्योंकि श्रद्धालु की बाइट भी रिपोर्टर ने अपने वॉइस कास्ट में भेजा है। अब बात करते हैं रेडियो की रिपोर्टिंग के बारे में कि रेडियो के रिपोर्टर को किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए। तो रेडियो को रिपोर्टर को माइक्रोफोन या मोबाइल फोन से महत्वपूर्ण तथ्य या बाइट को रिकॉर्ड करना होता है। इसलिए रिपोर्ट तैयार करते समय समाचार के सभी तथ्यों को ध्यान में रखना चाहिए। इसके अलावा घटना स्पष्ट रूप से वर्णित हो, स्थान के नाम के साथ साथ स्पष्ट तरीके से नाम दिया जाए, जो दूर दराज के इलाके के पाठक हैं, जो आपके श्रोता हैं, वो भी समझ सकें कि ये किस इलाके की बात हो रही है। व्यक्तियों और स्थानों के नाम इस तरह से समझाए जाएं कि उनका समाचार वाचक सही तरह से उच्चारण कर सके। घटना की पृष्ठभूमि भी जरूरत के अनुसार दी जानी चाहिए। खबर के सभी पहलुओं को संक्षेप में लिखना चाहिए और आवाज को रिकॉर्ड करके वॉइस कास्ट फॉर्मेट में या कैप्सूल के फॉर्मेट में अपनी रिपोर्ट को फाइल कर देना चाहिए। समाचार लेखन का जो तरीका है वो है कि आम बोलचाल की भाषा का प्रयोग करें, सहज और सरल सरल भाषा का प्रयोग करें, अंकों को शब्दों में लिखें, वाक्य छोटे छोटे हों, द्विअर्थी शब्दों के प्रयोग से बचें और जो कॉमन स्पोकन वर्ड्स हैं यानी सामान्य रूप से बोलचाल वाले जो शब्द हैं, जैसे सीबीआई है या सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, केंद्रीय अन्वेषण आयोग ब्यूरो, इसके बारे में आपको पूरा लिखना है, शॉर्टकट में नहीं लिखना है। प्रश्नवाचक वाक्य से समाचार की शुरुआत रेडियो में नहीं की जाती है, जैसा कि टीवी में होता है कि अब देखना होगा कि इस मामले पे क्या होता है। रेडियो के समाचारों में आपको सिर्फ खबर बतानी होती है और उसमें जब आप समाचार लिखते हैं तो किसी भी तरह के प्रश्नवाचक वाक्य से उसकी शुरुआत नहीं करनी चाहिए।
खबरों की नवीनता और तात्कालिकता बनाए रखने के लिए आज, जो आज शब्द है, इसका प्रयोग करना चाहिए। उससे यह होता है कि यह खबर अभी आई हुई है और ये एक महत्वपूर्ण खबर है। भाषा पर अधिकार होना चाहिए। जब आप खबर को लिखते हैं तो आपकी भाषा अच्छी होनी चाहिए, आपके पास शब्द भंडार बहुत सारा होना चाहिए और आपको जो ट्रांसमिशन की टेक्निक्स हैं, यानी प्रसारण की विधियाँ हैं, उनकी जानकारी भी होनी चाहिए। अब जो समाचार सूत्र हैं वो आपका है कि पूर्णकालिक यानी फुल टाइम जो रिपोर्टर्स होते हैं वो हैं, पार्ट टाइम रिपोर्टर्स हैं और आपके विशेष संवाददाता, स्पेशल करस्पॉन्डेंट भी होते हैं जो कि विदेश वगैरह में भी उनकी नियुक्ति होती है। प्रेस विज्ञप्ति, प्रेस रिलीज होते हैं। रेडियो के अपने संवाददाता होते हैं, उनके अपने निजी जो सूत्र हैं वो भी होते हैं। और इसके अलावा प्रेस सूचना आयोग, पीआईबी हो गया, पीटीआई हो गया, इन सबसे भी खबरें मिलती हैं। और सरकारी जो मंत्रालय हैं या कार्यालय हैं वहाँ पर पब्लिक रिलेशन ऑफिसर भी होता है। जैसे रेलवे में कई नई ट्रेनों की घोषणा की गई तो रेलवे का जो पब्लिक रिलेशन ऑफिसर होगा उससे भी जानकारी मिलती है। अब यहाँ पर समाचार को आप फैक्स या ईमेल के जरिए तुरंत ही अपने न्यूज़ रूम में भेज सकते हैं। इसके बाद जो समाचार प्रभारी समाचार संपादक है वो अपने बुलेटिन के अनुसार उस रिपोर्ट पर काम करना शुरू कर देगा। समाचार की गुणवत्ता के आधार पर वो समाचार को लेने या नहीं लेने, इसका वो डिसीजन वो लेता है। इसमें किसी रेडियो के रिपोर्टर की भूमिका नहीं होती है। वो जो रेडियो के समाचार बुलेटिन का संपादक है वो ये डिसाइड करता है कि इस खबर का कितनी वैल्यू है, कितनी महत्वपूर्ण खबर है, उसी के आधार पर वो उसकी एडिटिंग करता है और उसको अपने बुलेटिन में शामिल करता है। इसके बाद जो हिंदी के हिसाब से अगर बात करें, जब आप समाचार लिखते हैं तो उसमें तथा और वा इन शब्दों के प्रयोग से बचें, इसकी जगह पर और शब्द का प्रयोग करें। समाचार लेखन और संपादन में भी आपको इस बात का ध्यान में रखना चाहिए। इसके अलावा समाचार संपादन और अनुवाद करते समय वाक्य आपके बहुत लंबे लंबे नहीं होना चाहिए। भाषा की सरलता आपकी होनी चाहिए कि एक जो सामान्य सा लिसनर है वो भी उस खबर को सही तरह से समझ सके। और अखबार की तरह रेडियो के श्रोताओं के पास कोई लाइन समझ नहीं आने पर दोबारा देख लेने की सुविधा नहीं होती है। देखिए, यहाँ पर आपको समझना है, जनसंचार का एक माध्यम प्रिंट मीडिया भी है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के तहत रेडियो और टीवी भी है। लेकिन न्यूज़पेपर में क्या होता है कि आपने न्यूज़पेपर खरीद लिया, उसके बाद जब आप चाहें तब उसको पढ़ सकते हैं, कई बार पढ़ सकते हैं। लेकिन रेडियो और टीवी का अगर बुलेटिन है, अगर आपने वो मिस कर दिया, वो छोड़ दिया, तो दोबारा से वो हो सकता है आपको सुनने को ना मिले। इसलिए इस बात को भी ध्यान में रखना होता है। समय का महत्व बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आपने बहुत बड़े बड़े वाक्य लिखे हैं, बहुत सारी स्टोरीज ले ली हैं, तो 15 मिनट की जो समय सीमा है उसमें सारी खबरों को समेट पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसलिए एक ही समाचार में बहुत ज्यादा समय मत दीजिए और सारे जो समाचार आपने स्टोरीज ली हैं उन सभी के साथ न्याय कीजिए और सभी को उनकी न्यूज वैल्यू के अकॉर्डिंग उनको टाइम दीजिए।
समाचार संपादन और जो ट्रांसलेशन है उसके बाद जो प्रभारी समाचार संपादक होता है उसे वो अंतिम रूप देता है। इसके बाद वो चेक करता है कि कहीं कोई फैक्चुअल मिस्टेक तो नहीं है, कहीं कोई तथ्यों की गलती तो नहीं है, और आपको ये पूरी तरह से गलतियों को दूर करना होता है ताकि जब आपका बुलेटिन ऑन एयर जाए, जब उस बुलेटिन का प्रसारण हो रहा हो तो उसमें किसी भी तरह की कोई भी गलती की गुंजाइश ना रहे। इसके अलावा बुलेटिन निर्माता के पास बहुत सारे समाचार होते हैं जिसमें वो उसके महत्व के आधार पर चुनता है। अगर कोई बड़ी खबर है तो वो उसको हेडलाइंस में भी उस खबर को रखा जाता है। कम समय में ज्यादा से ज्यादा समाचार देने के क्रम में आपका जो रेडियो का रिपोर्टर अपनी रिपोर्ट फाइल करता है उसको वो छोटा भी कर सकता है। इस तरह से बुलेटिन पूरी तरह से तैयार हो जाने के बाद उसे समाचार वाचक यानी न्यूज रीडर को दे दिया जाता है, एंकर को दिया जाता है। और एंकर वैसे टीवी का शब्द है, टीवी में जो न्यूज रीडर होते हैं उनको जो है एंकर कहा जाता है। आकाशवाणी में तो अनाउंसर की शुरुआत की जाती है, अनाउंसर होते हैं, न्यूज रीडर होते हैं जिनको समाचार वाचक कहा जाता है। लेकिन अब आजकल ब्रॉड सेंस में एंकर को आकाशवाणी में भी और दूरदर्शन में भी और प्राइवेट चैनलों में उनका प्रयोग किया जाता है। अब नया पैराग्राफ या नया समाचार बोलते समय थोड़ा जोर से बोलना चाहिए ताकि श्रोताओं का ध्यान उसमें आकर्षित हो। इसके अलावा आपको कहां पर बोलते समय अपने उतार चढ़ाव का भी ध्यान रखना होता है। और सबसे बड़ी बात यह होती है कि समाचार तैयार करते समय टीम कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, लेकिन जो लिसनर है, जो आपका श्रोता है, वो सिर्फ समाचार वाचक की आवाज को ही पहचानता है। तो इसलिए आपको यह समझना होगा कि समाचार वाचक सबसे महत्वपूर्ण भूमिका में होता है, क्योंकि वो खबरों को पढ़ करके जो आपका श्रोता है उस तक पहुंचा रहा है। इसके अलावा अगर बात करें समाचार वाचक के और जो क्या-क्या ड्यूटीज होती हैं, तो उसका कर्तव्य होता है कि माइक पर वाचन करने से पहले वो प्रॉपर रिहर्सल कर लें ताकि किसी भी तरह की गलती ना हो सके। माइक को बहुत, जो माइक होता है, माइक्रोफोन को शॉर्टकट में माइक बोला जाता है, और उसको ज्यादा मुंह के करीब नहीं रखना चाहिए, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो सिंगर्स होते हैं, बहुत सारे बॉलीवुड के सिंगर्स हैं जो बहुत माइक को अपने क्लोज रखते हैं और उस तरह से वो सिंगिंग करते हैं। लेकिन सिंगिंग करना एक अलग बात है और न्यूज रीडिंग करना एक अलग बात है। इसलिए इस बात का हमेशा ध्यान में रखें कि जब आप समाचार बुलेटिन पढ़ें या कोई भी आरजे होता है, समाचार जो नहीं पढ़ता है वो अपने जनरल प्रोग्राम बनाता है, उसको भी माइक्रोफोन से बहुत दूर अपने मुंह को नहीं रखना चाहिए और ना ही बहुत पास रखना चाहिए। जो स्टैंडर्ड ड्यूरेशन है वो 20 से 25 सेंटीमीटर होती है। वॉल्यूम, ये भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है, क्योंकि आवाज आपको कहां ऊंची करना है, कहां पर आपको अपना पॉज, फ्लो और फ्लुएंसी, ये तीनों चीजों पर ध्यान देना होता है कि कहां पर आवाज को आपको ऊंचा करना है, कहां पे थोड़ा सा स्लो रहना है, किस शब्द पर आपको जोर देना है।
और सबसे बड़ी बात यह है कि न्यूज़ रीडिंग की आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए और आपको अपने सांसों का जो आवागमन है उस पर भी आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर आप स्वाभाविक रूप से सांस नहीं लेंगे तो आपका जो पढ़ने का तरीका है उसको दर, जो आपका श्रोता है वो समझ लेगा कि आपने कहीं पर पॉज को मिस किया। इसलिए सही जगह पर सांस लीजिए और अपनी स्क्रिप्ट में आप निशान बना सकते हैं कि कहां कहां पर आपको जो है ब्रीथिंग करना है, सांस लेना है। गहरी सांस लेने के लिए एक पूर्ण विराम लगा लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी रहे कि इस सेंटेंस के बाद हमें एक गहरी सांस लेनी है। इसके अलावा आपको अपनी आवाज का भी समुचित ख्याल रखना है। देखिए, रेडियो आवाज का माध्यम है, आपकी आवाज ही आपकी पहचान है, चाहे वो समाचार वाचक के तौर पर हो या रेडियो के प्रोग्राम प्रेजेंटर या रेडियो जॉकी के तौर पर आप काम कर रहे हो। इसलिए इस बात का ध्यान रखना है कि आपकी आवाज अच्छी हो, आपका अंदाज अच्छा हो और एक प्रसारण पत्रकार के तौर पर आपके पेशे में आपकी आवाज एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसलिए अपनी आवाज का ध्यान रखिए, अपनी आवाज का ख्याल रखिए। समाचार पढ़ने से पहले आपको ठंडी चीजों से बचना है, आइसक्रीम वगैरह नहीं खाना है, ठंडा पानी जैसी चीजों का प्रयोग नहीं करना है, हल्का गुनगुना पानी आप जो है उसका प्रयोग कर सकते हैं। कॉफी है, चाय है, धूम्रपान है, स्मोकिंग है, इस तरह के जो है भोज्य पदार्थों से आपको जो है दूर रहना है, क्योंकि इससे आपकी आवाज सूखती है और इसका असर दूसरी आवाज दूसरा जगह पर भी होता है। इसलिए आप ध्यान में रखिए कि आप अपनी आवाज पर काम कीजिए। देखिए, रेडियो समाचार का जो बुलेटिन होता है उसमें बहुत विविधता होती है। उसमें राजकीय खबरें अधिक, राजकीय और राजनैतिक, ये दो अलग अलग बिंदु हैं। राजनैतिक में क्या है कि कहां पर राजनीतिक दल में क्या उठापटक चल रही है वो सब, और राजकीय में सरकारी स्तर पर क्या किया जा रहा है, सरकार आपके लिए कौन सी नई योजना लाई है, उसका कितना फायदा हो रहा है, और वहीं पर राज्य सरकार ने क्या कर रही है। इस तरह से आपको उन खबरों को ध्यान में रखना होता है जो राजकीय हो भी हो और राजनैतिक भी हो। राष्ट्रीय स्तर की अन्य महत्वपूर्ण खबरें भी होती हैं और राज्यों की भी खबरें होती हैं। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत कुछ होता रहता है, खासतौर पर भारत से संबंधित क्या-क्या हो रहा है, एशिया में क्या हो रहा है, और बहुत सी खेल खबरें होती हैं। रेडियो समाचार के एक और मैं खूबी अगर आपको बताऊं तो वो ये है कि यहां पर सिर्फ और सिर्फ क्रिकेट पर फोकस नहीं किया जाता है, जैसे कि टीवी चैनलों में होता है कि क्रिकेट की खबर है तो आपका पूरा आधा घंटे का बुलेटिन हो गया, स्पेशल प्रोग्राम्स हो गए, और बाकी जो खेल से खेल हैं उनकी खबरों को एक तरीके से नजरअंदाज कर दिया जाता है। लेकिन आकाशवाणी में ऐसा नहीं है। यहां के बुलेटिन में सब तरह के खबरों को, खेल की खबरों को हो, बराबर महत्व दिया जाता है, चाहे वो टेबल टेनिस का हो, चाहे वो चेस की खबरें हो, या फिर क्रिकेट की खबर क्यों ना हो, हॉकी की खबर क्यों ना हो, तो हर तरह की खबरों का जो है उसमें महत्व दिया जाता है।
खबरों की प्राथमिकता को उनके महत्व के अनुसार तय किया जाता है और ये बुलेटिन प्रोड्यूसर तय करता है कि कौन सी खबरों को हेडलाइंस में लेना है और कौन सी खबरों को नहीं लेना है। तो आपको आज यही बताया कि रेडियो में समाचार बुलेटिन समय जब आप बनाते हैं तो किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए और इसके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि आप खबर को सुनिए। एक श्रोता भी जो न्यूज रीडर है उसकी आवाज को जज कर सकता है कि उसकी खबर को कितना उसने समझा। इसके अलावा एक आप स्टोरी अगर लेते हैं, न्यूज़पेपर से स्टोरी लीजिए और उसको फिर रेडियो के तरीके में लिखिए, जो फॉर्मेट्स हमने आपको बताए, एंकर लिंक, वॉइस कास्ट या फिर डिस्पैच या आप कैप्सूल, किस तरह के फॉर्मेट्स में आप उस खबर को लिखिए ताकि उससे आपका प्रैक्टिस हो, अभ्यास हो। ये बहुत महत्वपूर्ण है। और सबसे बड़ी बात ये कि आप एफएम गोल्ड पर हर घंटे जो पांच मिनट के बुलेटिन आते हैं वो भी सुनिए और जो पंद्रह मिनट के बुलेटिन आते हैं सुबह दोपहर शाम, टाइम हमने बताया कि सुबह आठ बजे आता है, दोपहर में दो बजे है और शाम को पौने नौ बजे, ये पंद्रह मिनट के बुलेटिन है, आप इनको सुनिए। सुनने से भी बहुत सारी चीजों को समझ में आपको आएगा। पांच मिनट का जो बुलेटिन होता है वो हर घंटे आता है। जैसे अभी चार बजने वाला है तो चार बजे का बुलेटिन आएगा और वो अंग्रेजी में होगा, तो पांच बजे का बुलेटिन जो आएगा फिर वो हिंदी में होगा। इस तरह से बारी बारी से हिंदी और अंग्रेजी में खबरें आती हैं। इसके अलावा क्षेत्रीय भाषाएं में भी खबरें आती हैं। तो आपको वो सारी जानकारी आपको अपने रेडियो के बुलेटिन से प्राप्त हो जाएगी। इसके लिए आपको रेडियो सुनना होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि बी अ गुड लिसनर। जब तक आप सुनेंगे नहीं तब तक खबरों को समझेंगे कैसे और खबरों को लिखेंगे कैसे। और रेडियो पत्रकारिता में अगर करियर की बात करें तो रेडियो पत्रकारिता में करियर का बहुत बड़ा स्कोप है, क्योंकि आप देखेंगे हमारे आकाशवाणी के अपने इतने सारे रेडियो स्टेशन हैं। इसके अलावा बहुत से विदेशी ऐसे रेडियो स्टेशन हैं, वॉइस ऑफ अमेरिका हो गया, बीबीसी का अपना रेडियो स्टेशन है, वो भी समाचार और समसामयिक विषयों पर आधारित कार्यक्रम बनाते हैं। इसलिए रेडियो पत्रकारिता में भी करियर का एक बड़ा स्कोप है। बस आपको उस खबरों की समझ होनी चाहिए, रेडियो प्रसारण माध्यम की तकनीकी जो जानकारी है वो होना चाहिए और खबरों के प्रति एक स्वाभाविक लगाव होना चाहिए कि देश दुनिया में क्या हो रहा है और किस खबर को कैसे लिखा जाए, कैसे प्रस्तुत किया जाए, ये जानना भी बेहद जरूरी है।